पॉइंट है हमारा, बच्चों लास्ट पॉइंट है हमारा इस चैप्टर का, जिसमें हमने क्या पढ़ना है? हमने फेट्स पढ़ने हैं। फेट्स ऑफ़ पायरुवेट ठीक है? अब क्या क्या फेट्स हो सकते हैं? ये आपने पहला फेट देखना है। सॉरी सॉरी अच्छा इसमें क्या करना है कि आपका पायरुवेट बन चुका है, ठीक है? पायरुवेट की कन्वर्जन करनी है इनटू एसिटाइल कोएंजाइम ए में, ठीक है? और ये कन्वर्जन कैसे होनी है? कार्बन डाइऑक्साइड इसमें से निकलना है, ऑक्सीडेटिव कार्बोक्सिलेशन होनी है, डीकार्बोक्सिलेशन होनी है इसमें, ऑक्सीडेटिव डी कार्बोक्सिलेशन। ये देखो कार्बन डाइऑक्साइड निकाली हुई मैंने। ऑक्सीडेटिव डी कार्बोक्सिलेशन में क्या होना है? एंजाइम यूज होना है जिसको हम कहते हैं पायरुवेट डीहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स। और मैंने आपको कल जब आर्सेनिक पॉइजनिंग पढ़ाई थी वहां पे हमने पीडीएचसी का जिक्र पढ़ा था, ये हमने नेक्स्ट टीसीए वाला चैप्टर है ना उसमें जिक्र करना है, क्योंकि ये जो एसिटाइल कोएंजाइम ए है ना ये देन एंटर होता है या तो टीसीए साइकिल में, ठीक है, या फिर एसिटाइल कोएंजाइम में टीसीए साइकिल में भी यूज हो सकता है, या फिर as a carbon source use हो सकता है फॉर फैटी एसिड सिंथेसिस। ये एसिटाइल कोएंजाइम ए जो होता है ना ये टीसीए साइकिल में यूज भी हो सकता है एनर्जी प्रोडक्शन के लिए, और फैटी एसिड की सिंथेसिस में भी यूज होता है, फैटी एसिड की सिंथेसिस में, उसमें कार्बन सोर्स के तौर पे भी यूज हो सकता है, ठीक है। और ये पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स का जिक्र हम टीसीए साइकिल में पढ़ेंगे। और उसमें क्या होता है कि ये पायरुवेट की कन्वर्जन करता है इंटू एसिटाइल कोएंजाइम में, और then acetyl coenzyme A then आगे यूज होता है टीसीए साइकिल में। ये आपका फर्स्ट फेट हो गया कि पायरुवेट कैसे कन्वर्ट हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास इसका फेट आता है पायरुवेट का, सेकेंड फेट की बात करेंगे, ठीक है। उसमें हम कलर चेंज कर लेते हैं। सेकेंड फेट होता है कि इसकी डीकार्बोक्सिलेशन की बजाय कार्बोक्सिलेशन हो जाए, ठीक है। कार्बोक्सिलेशन जब हो जाती है ना तो कौन सा एंजाइम यूज होता है? पायरुवेट कार्बोक्सिलेज, ठीक है। पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम यूज होगा और पायरुवेट कन्वर्ज हो, कन्वर्ट हो जाएगा इनटू ऑक्सालो एसीटेट, ऑक्सालो एसीटेट। अब ये जो ऑक्सालो एसीटेट है ना, ये भी आपके पास, ये जो आपका जो टीसीए साइकिल है ना, टीसीए साइकिल के अंदर ही एक प्रोडक्ट होता है, एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है टीसीए साइकिल के अंदर। अब ये ऑक्सालो एसीटेट भी टीसीए साइकिल में एंटर हो सकता है क्योंकि ये उसका सबस्ट्रेट है। और उसके अलावा ऑक्सालो एसीटेट इसमें भी यूज हो सकता है, और दूसरा ऑक्सालो एसीटेट का यूज होता है as the substrate of gluconeogenesis, ठीक है। यहाँ पे जगह नहीं है, आपको बताती हूँ। हाँ, ये जो ऑक्सालो एसीटेट है तो टीसीए साइकिल में यूज हो सकता है या फिर ग्लूकोनियोजेनेसिस में यूज हो सकता है। ये भी मैं आपको बताऊंगी जब हम थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे। बस इतना याद कर लो कि ऑक्सालो एसीटेट जो है ना वो टीसीए का भी इंटरमीडिएट है और सबस्ट्रेट है, ग्लूकोनियोजेनेसिस के लिए भी सबस्ट्रेट है। ये दोनों चीजें हम डिटेल्स में पढ़ेंगे, जस्ट एक दफा याद कर लो कि ऑक्सालो एसीटेट ने किस किस पाथवे में यूज होना है। उसके बाद तीसरा फेट आ जाता है इसका।
तीसरे फेट में हमने क्या करना है, इसकी रिडक्शन करा देनी है, ठीक है, पायरुवेट की। पायरुवेट की क्या करानी है हमने, रिडक्शन करानी है, ठीक है। रिडक्शन होगी, उसमें क्या होना है, पायरुवेट ने कन्वर्ट हो जाना इनटू इथेनॉल, ठीक है, पायरुवेट ने कन्वर्ट होना इनटू इथेनॉल में। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास चौथा इसका फेट आता है, आ, वो मैं आपको बताती हूँ, फोर्थ स्टेप आता है इसका, ठीक है। उसमें ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन के बजाय हमने जस्ट डीकार्बोक्सिलेशन की बात करनी है, डीकार्बोक्सिलेशन। और ये डीकार्बोक्सिलेशन ह्यूमंस में नहीं होती, ये होती है किसमें, यीस्ट में, यीस्ट में होती है। इसमें क्या होता है कि ये जो आपका पायरुवेट है ना, ये एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाता है, एसिड एल्डिहाइड में, ठीक है, एसिड एल्डिहाइड में, ठीक है। ये हो गए इसके चार फेट्स, ठीक है। ये पायरुवेट अब बताया हुआ है कि किस किस फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है। और ये जो आखिरी दो है ना, रिडक्शन और एसिटल्डिहाइड में कन्वर्जन, ये दोनों चीज़ें जो होती है ये ह्यूमंस में नहीं होती। ह्यूमंस के अंदर सिर्फ दो ही चीज़ें होती हैं, या तो ऑक्सैलोएसिटेट में कन्वर्ट होता है या एसिटाइल कोएंजाइम में। ये जो रिडक्शन टू एथेनॉल है ना, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट होता है, होता है, नॉट इन ह्यूमंस। यहाँ तक हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है और यहाँ पे हमारी glycolysis भी कंप्लीट हो गई, ठीक है। किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो वो पूछ सकता है। यहाँ तक आज का लेक्चर हमारा यहीं तक था। अच्छा।